क्या आपका भी आईफोन Apple Logo पे स्टक हो जाता है, रुक जाता है? तो आज आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहो। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो और वो भी चुटकियों में। तो बिना किसी देरी के आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को अभी तक ऑन नहीं किए हो तो उसे भी ऑन कर लीजिएगा।
डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वेबसाइट का लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। देख सकते हैं कि यहाँ पे कई सारे आपको फीचर देखने को मिल जाते हैं। अगर आप सभी recovery mode में स्टक हो चुके हो, उसमें से बाहर नहीं निकल पा रहे हो, तो यहाँ पे आप एक क्लिक में उससे बाहर निकल सकते हैं। डेढ़ सौ से प्लस iOS, iPad और tvOS के प्रॉब्लम को फिक्स करने का इसके पास सॉल्यूशन है। और इस तरीके के आपको ढेर सारे मार्केट में सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे, लेकिन उनमें उनको इस्तेमाल करना और उनमें प्रॉब्लम्स को ठीक करना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। इसीलिए मैं आप सभी को रिकमेंड कर रहा हूँ Tenorshare का ReiBoot, जिससे कि आप सभी अपने Apple Logo Stuck को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ से आप फ्री में अपने विंडो या फिर मैक के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। अब आपको स्टार्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो देख सकते हैं हमारा ये स्टार्ट हो रहा है। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने आईफोन के recovery mode में चले जाना है। तो यहाँ पे देखिए इंटर recovery mode का एक ऑप्शन है, इस पे ऊपर हमें क्लिक करना है और फिर आपका जो आईफोन है वो recovery mode में चला जाएगा, जिससे कि आपका सिस्टम रिपेयर हो सके। तो आज हम recovery mode में आ चुके हैं। देख सकते हैं मेरा जो फ़ोन है वो recovery mode में जा रहा है। तो देख सकते हैं कि हम अभी recovery mode में आ चुके हैं और सक्सेसफुल हम यहाँ पे recovery mode में आ चुके हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, iOS system repair के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे स्टार्ट का एक बटन है, स्टार्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शन है, पहला स्टैंडर्ड रिपेयर और दूसरा डीप रिपेयर। तो डीप रिपेयर में जाओगे तो आपके जो आईफोन के अंदर जो भी डेटा है वो डिलीट होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। तो हम स्टैंडर्ड रिपेयर को फॉलो करेंगे जिससे कि हमारा डेटा लॉस ना हो। अगर आपका एक बार में ठीक नहीं होता है तो इसे आप दोबारा करिएगा, तिबारा करिएगा, फिर जाकर आपका ये ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पे हम स्टैंडर्ड रिपेयर के ऊपर हम क्लिक करते हैं। अब हमारा फर्मवेयर का जो वर्जन है वो यहाँ पे हमें शो करा दिया, ठीक है। तो इसे हमें डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन है। अगर आप यहाँ से डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो देखिए यहाँ पे आपको क्लिक here का एक ऑप्शन है, यहाँ से भी क्लिक करके इसे ब्राउजर के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और अब देखिए हमारा ये डाउनलोड का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। ये हमारा छः जी बी का है, तो इसमें कुछ टाइम लगेगा डाउनलोड होने में, तो हम इसे डाउनलोड होने देते हैं। तो देख सकते हैं कि हमारा अब ये डाउनलोडिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट होने के कगार पे है। देख सकते हैं कि मेरा डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुका है और अब हम स्टार्ट स्टैंडर्ड रिपेयर के ऊपर क्लिक करते हैं और देख सकते हैं कि मेरा जो आईफोन है अभी भी ये recovery mode में ही है। तो हम यहाँ पे स्टार्ट स्टैंडर्ड रिपेयर के ऊपर हम क्लिक करते हैं और देख सकते हैं कि ये पहले वेरीफाई करेगा और इसमें लगभग दो से तीन मिनट लग जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पहले ये वेरीफाई कर रहा है फर्मवेयर को, अब ये प्रोग्रेस स्टार्ट कर दिया। देख सकते हैं मेरा फ़ोन स्विच ऑफ होके ऑन हो चुका है। बधाई हो। तो देख सकते हैं कि स्टैंडर्ड रिपेयर कंप्लीट हो चुका है और मेरा जो आईफोन है वो स्विच ऑन हो रहा है और मेरे लैपटॉप में यहाँ पे स्टैंडर्ड रिपेयर कंप्लीट सक्सेसफुल लिख दिया। अगर आप भी मेरी तरह सफलतापूर्वक अपने iOS के अंदर, अपने आईफोन के अंदर स्टक लोगों को ठीक करना चाहते हो तो आप ReiBoot Tenorshare का इस्तेमाल कर सकते हो और फ्री में इसे डाउनलोड कर सकते हो। देख सकते हैं कि यहाँ पे फ्री डाउनलोड का लिंक है, यहाँ से क्लिक करके आप अपने विंडो या फिर मैक में डाउनलोड कर सकते हो।
तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी इस वीडियो के माध्यम से ये चीज़ सीख चुके होंगे कि कैसे आप सभी अपने Apple Logo का स्टक होना कैसे ठीक कर सकते हैं।
तो बस वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and goodbye.